दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम news manthan के साथ मैं urmilesh. आज मैं राजस्थान की बात करूंगा क्योंकि अब तो राजस्थान हिंदी हार्टलैंड का इकलौता प्रदेश है जहां पर चुनाव बाकी है। मध्य प्रदेश संपन्न हो गया, छत्तीसगढ़ भी संपन्न हो गया, अब बचा तेलंगाना और अपना राजस्थान। दिल्ली के सबसे नज़दीक है। नेताओं की दौड़ बहुत ज़बरदस्त है। प्रधानमंत्री भी न जाने कितनी बार गए हैं, आज भी गए हैं। प्रियंका गांधी, राहुल गांधी सभी लोग घूम रहे हैं। राहुल कम, प्रियंका बहुत ज़्यादा। लड़ाई दो ही दलों में है, congress और BJP में। congress के पास ashok gehlot का चेहरा है। अगर बहुमत में पार्टी आती है तो वो मुख्यमंत्री बनेंगे या नहीं बनेंगे ये नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वादे के मुताबिक सचिन पायलट का नंबर आता है। पिछली बार भी था, झगड़े हुए, विवाद हुए, पार्टी में स्प्लिट की नौबत पैदा हो गई, किसी तरह बची, किसी तरह बची। हरियाणा के एक होटल में विधायकों का एक सेक्शन, खासकर सचिन पायलट समर्थक विधायकों का एक गुट जो है आ गया था, BJP के बहुत टच में था ऐसा बताया जाता है, लेकिन स्प्लिट बच गई और ashok gehlot ने जादू कर दिया। वो राजनीति के जादूगर माने जाते हैं। उन्होंने ऐसा जादू किया कि विधायकों की जो कमी थी वो पूरी हो गई और अगर वो फूटते भी तो शायद सरकार बचा लेते, इस तरह का जादू रचा। तो राजनीतिक जादूगरी में उनका कोई जवाब नहीं है और राजस्थान जैसे स्टेट को वो बिल्कुल एक एक चीज़ बारीकी से वो जानते हैं कि कहाँ क्या है, कहाँ क्या बिगड़ रहा है, कहाँ क्या बनेगा, किसके जाने से कहाँ कोई चीज़ ठीक हो जाएगी, किसके जाने से कोई चीज़ कैसे ख़राब हो जाएगी। पुराने ज़माने के पॉलिटिशियंस की तरह हैं ashok gehlot. उनकी कमियां भी पुराने ज़माने के नेताओं की हैं और उनकी खूबियां भी पुराने ज़माने के नेताओं की हैं। सचिन पायलट नए ज़माने के हैं। देखना है कि इस बार congress किस पर अपना जोर लगाती है, लेकिन चुनाव से पहले नहीं। अगर बहुमत पार्टी को आता है तो निस्संदेह विवाद तो होगा ही, रस्सा कस्सी तो होगी ही। congress में नेता पद के लिए रस्सा कस्सी न हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। कौन बनेगा मुख्यमंत्री congress का? अगर congress जीतती है तो ये दो ही नेताओं में चयन होगा, सचिन पायलट, ashok gehlot, या कोई एक तीसरा भी आ सकता है। कल्पना कीजिए कि सचिन पायलट को मेजॉरिटी ऑफ एमएलएज नहीं पसंद करते हैं और ashok gehlot को congress आला कमान नहीं चाहता, तो हो सकता है कि दोनों की मर्जी से कोई एक तीसरा व्यक्ति उभर कर आ जाए। लेकिन चीफ मिनिस्टर के लिए फेस की सबसे बड़ी किल्लत या संकट, किल्लत से भी ज्यादा संकट भारतीय जनता पार्टी में है इस बार।
अगर BJP सरकार बनाने का बहुमत पा लेती है, वैसे भी राजस्थान की हिस्ट्री है पांच साल congress, पांच साल BJP, अगर फिर से इस बार वही होता है और BJP को बहुमत मिल जाता है तो वसुंधरा राजे को BJP किसी कीमत पर बनाना नहीं चाहती चीफ मिनिस्टर। वसुंधरा ने कोई रिबेलियन उनकी तरफ से कोई रिवोल्ट नहीं किया है, उन्होंने बिल्कुल पार्टी के साथ हैं, हर अनुशासन मान रही हैं, लेकिन स्वाभिमान पर समझौता भी नहीं कर रही हैं। आमतौर पे माना जाता है कि पार्टी में आजकल वही होता है जो दो व्यक्ति चाहते हैं, प्रधानमंत्री और amit shah जी, लेकिन वो अपने स्वाभिमान पर कोई समझौता नहीं करती हैं, नेताओं की बात मानती हैं, अपनी बात कहती हैं, मंच पे जाती हैं, लेकिन अगर कमरा बंद बैठकों में अपनी बात कहनी होती है जो कटु भी हो तो कह देती हैं। उनके पास मास बेस है। BJP की वो इकलौती नेता हैं आज की तारीख में, भैरव सिंह शेखावत के रिजीम के बाद, उस दौर के बाद, जिनके पास एक बेस है, अपना रीजनल बेस। बाकी जो BJP के नेता हैं वो अपने अपने इलाके के नेता हैं, पूरे राज्य के नेता नहीं हैं, लेकिन BJP उनको पसंद नहीं करती। अब क्यों नहीं करती, इसकी बहुत सारी कहानियां हैं, हम उसकी में नहीं जाएंगे। लेकिन राजस्थान में BJP के लिए सबसे बड़ा संकट है कि वो वसुंधरा को कैसे खुश रखे 25 तारीख तक, और उनको जो उसने साइडलाइन किया है, कई लोगों को टिकट भी नहीं दिया, कुछ एक को बाद में एडजस्ट किया। लेकिन अभी हाल ही में एक वीडियो मैंने देखा, पता नहीं गलत है कि सही है, मैं आमतौर पे वीडियोस पर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करता जब तक उसकी ऑथेंटिसिटी बिल्कुल साफ ना हो जाए, बिल्कुल प्रामाणिक ना हो जाए, कि मंच पे वो खड़ी हैं, बहुत सारे नेता हैं, नड्डा साहब हैं और तमाम लोग हैं, पोस्टर आ रहे हैं और उनको दिखाना है, जारी करना है, सारे नेताओं के पास हाथ में है, वसुंधरा के पास आता है पोस्टर और अचानक जो है गजेंद्र सिंह शेखावत उसको अपनी तरफ खींच लेते हैं। फिर एक आता है पोस्टर, उसको वसुंधरा जी ऊपर नहीं करती हैं बल्कि नीचे ही टेबल के पास वो गिरा देती हैं या रख देती हैं या उसको लटकाए रखती हैं। अब ये वीडियो है, लेकिन मैं इस पर जाऊंगा नहीं। हो सकता है ये गलत भी हो, हो सकता है एक खास समय का वो एक चित्र हो, कैमरा ने क्लिक किया और उसको एक खास ढंग से पेंट कर दिया गया, ये सब नहीं। लेकिन कहने का मतलब यह है कि राजस्थान में ये सब चल रहा है। गजेंद्र सिंह शेखावत जो केंद्र में मंत्री हैं, BJP के बड़े दिग्गज हैं और केंद्रीय नेतृत्व के चहेते भी हैं, बहुत पसंदीदा हैं, इनके और वसुंधरा राजे के बीच में अच्छी स्थिति नहीं है, ये तो सबको मालूम है। बाकी जो और नाम है, कौन बन सकता है मुख्यमंत्री, कौन जाने, केंद्र से भी लाया जा सकता है। वैसी स्थिति में अनेक नाम लिए जा रहे हैं, केंद्रीय मंत्रियों का नाम लिए जा रहा है, यहाँ तक कि लोकसभा के स्पीकर का नाम भी लिया जा रहा है, ओम बिरला साहब का। हालाँकि वो इतने बड़े पद पर हैं, पता नहीं, लेकिन कौन जाने, राज्य की जो सदारत है वो बहुत महत्वपूर्ण है, राज्य का मुखिया होना कम नहीं है। तो इस समय जो <clears throat> बात चल रही है, गजेंद्र सिंह शेखावत का नाम है, राजेंद्र राठौर का नाम है, इसके अलावा अर्जुन मेघवाल का नाम है, केंद्रीय मंत्री हैं, लेकिन रा, रा, राजेंद्र जो राठौर साहब हैं ये राजस्थान की जो असेंबली है उसमें विपक्ष के नेता हैं। इसके अलावा इस समय राज्यवर्धन राठौर का नाम है, जो झोटवाड़ा से प्रत्याशी भी हैं, ये केंद्र में रह चुके हैं राज्य मंत्री। तो ये जो प्रमुख नाम हैं कुछ, गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन मेघवाल, राजेंद्र राठौर और राज्यवर्धन राठौर, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अर्जुन मेघवाल भी बहुत पसंदीदा हैं केंद्रीय नेतृत्व के, उत्पीड़ित समाज से आते हैं, दलित समाज से आते हैं। लेकिन क्या राजस्थान जैसे फ्यूडल स्टेट में, जो आमतौर पे फ्यूडल स्ट्रक्चर और वैल्यूज़ के लिए काफ़ी मशहूर है, क्या वहाँ BJP जैसी पार्टी ये रिस्क लेगी? congress ने तो रिस्क लिया और उन्होंने ashok gehlot जो स्वयं उत्पीड़ित समाज से आते हैं, पिछड़े समाज से आते हैं, उनको लगातार अपना सिरमौर बनाकर रखा है congress पार्टी ने, बड़े नेता के तौर पे हमेशा पेश किया है। लेकिन BJP के बारे में कभी कुछ नहीं कहा जा सकता, ये उसकी अपनी पसंद है। तो ये जो पार्टी में चेहरे तो हैं, लेकिन ये नहीं तय कर पा रही है पार्टी कि किसको आगे रखे। वसुंधरा राजे बहुत फूंक फूंक कर कदम उठा रही हैं। कहा जाता है कि राजस्थान की politics में ashok gehlot की जादूगरी और वसुंधरा राजे की चाल, चाल का मतलब राजनीतिक चाल, इन दोनों का कोई मुकाबला नहीं है। भैरव सिंह शेखावत एरा के बाद इन दो नेताओं को राजस्थान की पार्लियामेंट्री politics, संसदीय राजनीति, उसका मुखड़ा माना जाता है। एक congress का, एक BJP का, लेकिन दोनों बेहद सोबर हैं। आमतौर पे BJP में आजकल जिस तरह के नेता हैं उस तरह के नेता ये नहीं है। बहुत ही शालीन और बहुत ही तरीके से एक दूसरे के साथ मिलने जुलने वाले, पक्ष और विपक्ष में तना तनी तलवारें खींचने वाले नहीं। आजकल तो केंद्रीय राजनीति में तलवारें खींची रहती हैं पक्ष और विपक्ष में, सत्ता पक्ष और विपक्ष में, लेकिन ये नेता ऐसे नहीं है। गहलोत साहब जब वसुंधरा जी के सामने होते हैं बहुत ही अच्छे से दुआ सलाम होता है। और वसुंधरा जी जब उनसे मिलती हैं, उतना ही सम्मान वो देते हैं जितना किसी बड़े नेता को देते होंगे अपनी पार्टी के। तो एक इज्जत एक दूसरे के प्रति, एक सम्मान दोनों नेता प्रदर्शित करते हैं। ये आमतौर पे BJP के आज की नेतृत्व जो शैली है उसका, उसमें ये फिट नहीं बैठता और इसीलिए कई बार वसुंधरा राजे पर संदेह भी किया जाता है। लोग ये भी कहते हैं कि गहलोत साहब और वसुंधरा राजे की बहुत छनती है, राजनीतिक रूप से विरोधी होने के बावजूद दोनों एक दूसरे की मदद भी कर सकते हैं कभी ज़रूरत पड़ने पर। हालाँकि अभी तो विरोध कर रहे हैं जमकर। वसुंधरा राजे और उनकी पार्टी के खिलाफ ashok gehlot बोलते हैं और vasundhra raje congress पार्टी और ashok gehlot के खिलाफ बोलती हैं, उनके सरकार की विफलताएं गिनाती हैं। लेकिन दोस्तों एक बात जरूर मैं बताऊंगा कि राजस्थान में आमतौर पे जो आमतौर पे जो सामाजिक समीकरण माना जाता है कि फ्यूडल स्टेट है, इसलिए केवल जो ऊपर की जातियां हैं जिनको अपर कास्ट हिंदू कहा जाता है वही भाग्य विधाता हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। आप देखिए ओबीसी, एसटी, एससी ये तीनों जो कैटेगरीज हैं इनकी स्थिति राजस्थान में अनेक ऐसे क्षेत्र हैं जहां वो उनके बगैर कोई भी पार्टी अपने आप को राजस्थान की राजनीति में केंद्रीय भूमिका में नहीं ला सकती है। तो राजस्थान के मौजूदा चुनाव में देखना होगा, अभी दिन है, 23 तारीख को इलेक्शन होना था और वो 25 तारीख को हो गया, क्योंकि उठनी एकादशी को लेकर के वहाँ पर दिक्कत थी, बहुत सारी शादियाँ होती हैं, उसकी वजह से डेट चेंज की गई। अब 25 तारीख को जो इलेक्शन है, देखना है कि इस पूरे के पूरे जो आ, आ, दोनों पार्टियों में एक तरह से मुख्यमंत्री कौन बनेगा इसका एक रहस्य बनाए हुए है, दोनों पार्टियां बनाए हुए हैं। ashok gehlot के सामने कोई ये नहीं कहता कि मुख्यमंत्री ये नहीं बनेंगे। हालांकि केंद्रीय नेतृत्व बिल्कुल स्पष्ट है कि चुनाव होने के बाद अगर बहुमत आता है congress को तो विधायकों की मर्जी और आला कमान का फैसला, यानी विधायकों से रायशुमारी की जाएगी और congress आला कमान फिर फैसला करेगा। ज़्यादातर लोग मानते हैं कि सचिन पायलट के पक्ष में शायद इस बार बात जाएगी और ashok gehlot को कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और चूंकि मल्लिकार्जुन खड़गे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो वो शायद मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ashok gehlot को इस मामले में समझा भी सकते हैं, क्योंकि दोनों काफ़ी आसपास हम उम्र हैं, उस, उस रूप में कन्विंस करने, समझाने बुझाने में शायद, शायद वो सफल हों, या अगर पेंच फंसता है तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर BJP को बहुमत मिलता है तो BJP किसको बनाएगी अभी बिल्कुल कहा नहीं जा सकता है। congress में तो फिर भी दो चेहरे हैं, BJP में पाँच छह चेहरे घूम रहे हैं, सबके सब अपने को मुख्यमंत्री का एक तरह से अघोषित दावेदार अपने आप को समझ रहे हैं। लेकिन BJP किसको समझ रही है, आला कमान BJP का किसको समझ रहा है, ये किसी को नहीं मालूम। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।